जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के सभी हमारे प्यारे नवीन दर्शकों, देखते ही देखते 2017 गुजर गया। 2018 क्या 2017 से बेहतर जाएगा? वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या उम्मीद और विश्वास पर खरा उतर पाएगा राशिफल आपका? तो यही मैं बताने के लिए आया हूं कि आपके उम्मीद और विश्वास के लिए क्या छुपा है आपके भविष्य के गर्भ में। शुरुआत करते हैं वृश्चिक राशि, जिनको शनि की साढ़े साती का लास्ट पार्ट चल रहा है, उन लोगों के लिए ग्राफ क्या कहता है इस महीने का, एक नजर आपके ग्राफ पर। सबसे पहले देखिए बिजनस एंड वेल्थ, 60% में संतोष आपको करना पड़ेगा। यहां पर महिलाओं के लिए और फैमिली, जो हमने नया सेक्शन शुरू किया है, 65% मजा आने वाला है उन महिलाओं को। एजुकेशन और संतान से सुख में 70% का लाभ मिलने वाला है, यानी शुरुआत बड़ी अच्छी होने वाली है। हेल्थ एंड एनिमीज का जो भाव है वो 75% में आपको संतोष करना पड़ेगा और इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता है। जॉब और प्रोफेशनल लोगों के लिए थोड़ा सा कमजोर है, 60% में ही संतोष करना पड़ेगा। वृश्चिक राशि की 2018 के जनवरी माह में कुंडली कैसी बन रही, कौन से प्लेनेट है जो योग और कौन से दोष बनाने जा रहे हैं, एक नजर आपकी राशि कुंडली पर। 8 नंबर की देखिए ये कुंडली है वृश्चिक राशि की। बड़ा सुंदर एक पंचाग्रही योग यहां पर बन रहा है जिसमें 4 ग्रह हमने दिखाए, शुक्र, शनि, बुध और सूर्य सेकंड हाउस में। और जब जब चंद्रमा यहां आ जाएंगे तो पंचाग्रही योग बन जाएगा। बुध देखिए 6 जनवरी तक आपकी राशि में रहेंगे, फिर 27 जनवरी तक सेकंड हाउस में चले जाएंगे धनु राशि में, और 27 जनवरी से मंथ एंड तक थर्ड हाउस में चले जाएंगे जहां पर केतु है उनके साथ। शुक्र शुरुआती दौर में सेकंड हाउस में रहेंगे, परंतु 13 जनवरी से मंथ एंड तक वो चले जाएंगे थर्ड हाउस में बुध के साथ लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे। सूर्य शुरुआती दिनों में सेकंड हाउस में रहेंगे धनु राशि में, और 14 जनवरी मकर संक्रांति से मंथ एंड तक थर्ड हाउस में रहेंगे, केतु के साथ ग्रहण दोष बना देंगे। या सूर्य और बुध का बुध आदित्य योग और शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग आपको आनंद देने वाला है। सेकंड हाउस में एज यूजुअल शनि अभी लंबे समय तक विराजमान रहेंगे। और यहां देखिए आपका जो लग्न है, जो आपकी इंटेलिजेंस, आईक्यू, ईक्यू लेवल है, या फिर हमारा जो कोई भी चेहरा मोहरा, आचरण, व्यवहार, कद काठी, पर्सनालिटी है, उसका आगे शनि और पीछे मंगल पाप कर्तरी दोष बना रहे हैं, सावधान रहने की जरूरत है। थर्ड हाउस में एज यूजुअल केतु लंबे समय तक विराजमान रहेंगे। या इंपॉर्टेंट यह है कि सारे ग्रह मकर से कर्क राशि तक रहेंगे, जिसे हम काल सर्प योग की छाया के बराबर मानेंगे। या नाइन्थ हाउस में राहु विराजमान रहेंगे, जब जब चंद्रमा बाहर रहेंगे तब तक काल सर्प योग का प्रभाव नहीं रहेगा। बात करते हैं मंगल की शुरुआती दौर में, तो ये ट्वेल्थ हाउस में रहेंगे और साथ में बृहस्पति के साथ परिजात योग तो बन रहा है, लेकिन ट्वेल्थ हाउस में थोड़ा सा वीक रह सकता है। या परंतु 16 जनवरी से मंथ एंड तक मंगल अपनी गर्भ में वापसी करने जा रहे हैं आपकी राशि में, तो यह एक सुखद स्थिति बन सकती है।
शुरुआत करते हैं आपके राशिफल की। बिजनस एंड वेल्थ का हाल सबसे पहले जानते हैं। बिजनेस हाउस के लॉर्ड बनते हैं शुक्र। जो भी लोग cosmetics, gift item, handicraft, export import, food and beverages, hotel, restaurant, readymade garment, gems, art, jewellery, daily needs, service providing business, ये सारे शुक्र के बिजनेस है आमतौर पर। इस बिजनेस के लिए आप लोगों के लिए सुंदर समय हो सकता है एक्सपांशन के लिए और उसको और बेहतर करने के लिए, क्योंकि बिजनेस हाउस के लॉर्ड शुक्र बनते हैं, वो सेकंड हाउस में हैं और 6 जनवरी से 13 जनवरी तक बुध के साथ लक्ष्मी नारायण योग भी बनेंगे और ये चार योग धन भाव में आपको लाभ दे रहे हैं। लेकिन केतु की पांचवी दृष्टि बिजनेस हाउस पर होने से मकर से वृषभ राशि, आपका अगर बिजनेस पार्टनरशिप में है, कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, झगड़े फसाद हो सकते हैं, कोई भी धोखा आपके साथ मनी में हो सकता है। अलर्ट रहेंगे, कम होगा धोखा, ना के बराबर या ना भी हो सकता है। लेकिन अगर आप अलर्ट नहीं रहे तो ये परेशान कर सकता है। मैं चाहता हूं कि इस महीने आप अपने बिजनेस में जो मैनेजमेंट और अकाउंट्स है वो दोनों अपने हाथ में रखें, थोड़ा सा वक्त ज्यादा दीजिए। देखिए चोरियां हो रही है आपके बिजनेस में, उसे आपको निकालने की जरूरत है, थोड़ा खोजना पड़ेगा। जहां तक हम मनी की बात करते हैं, धन की बात करते हैं, तो धन भाव के लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति। वो ट्वेल्थ हाउस में खर्चे के भाव में विराजमान है। इस महीने पैसा जोड़ना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन यह जरूर है कि पैसा फालतू में खर्च हो सकता है। जितनी जहां जरूरत है उससे ज्यादा पैसा खर्च करके जो लाभ मिलना चाहिए वो भी नहीं मिल पाएगा और इससे आप इरिटेट हो सकते हैं, क्योंकि मंगल आपको ट्वेल्थ हाउस में इरिटेट करेंगे। गुस्सा, चिड़चिड़ा स्वभाव, इस वजह से जो आपका बन रही है चीज वो भी आप बिगाड़ सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, कूल रहेंगे तो ये महीना आप बहुत सुंदर इसको सजा सकते हैं। या शनि की दसवीं दृष्टि इनकम हाउस पर होने की वजह से कुछ नया करने का जो आप प्लान बहुत पहले से बना रहे हैं, अब ये प्लान बनाने का वक्त खत्म हो चुका है, इसे इंप्लीमेंट करने के बारे में सोचना शुरू कर दीजिए, मजा आ जाएगा। बात करते हैं माताओं, बहनों, महिलाओं की और उनके दाम्पत्य जीवन की, और वो लोग जो किसी रिलेशनशिप में हैं। यहां पर देखिए सेवंथ हाउस, जहां पर दो नंबर लिखे हुए हैं, वो रिलेशनशिप का होता है, पति पत्नी का होता है। इनके लॉर्ड शुक्र है। तो इस महीने कोशिश करिए कि आप एक या दो बार वीकेंड पर बाहर पार्टी करिए, घूमने जाइए, तीर्थ यात्राएं करिए, अपने पुराने दिनों को याद करके वापस उन्हें लाने की कोशिश कीजिए और वो सब पॉसिबल है आपके लिए। सिर्फ धन के बारे में मत सोचिएगा। पति भाव या जो फैमिली लाइफ या रिलेशनशिप के लॉर्ड है वो शुक्र सेकंड हाउस में है, धन भाव में है, तो थोड़ा सा अपनी पत्नी को आप अच्छा प्रेजेंट देने की कोशिश कीजिए। और आप पत्नी हैं तो आप कोशिश करिए कि आपके पति को क्या पसंद है, चाहे वो खाना हो या पहनना हो, उसे देने की कोशिश कीजिए। बहुत सुंदर वातावरण बन सकता है। 6 जनवरी से 13 जनवरी तक बुध के साथ लक्ष्मी नारायण योग होने की वजह से आप लोग खूब आनंद लूट सकते हैं, मजा लूट सकते हैं। सर्द मौसम है, रोमांटिक मौसम है, इसका आनंद लीजिए। लेकिन इस आनंद में एक विलन है जो आपके परिवार को देख रहा है, वो है केतु।
जिसकी पांचवी दृष्टि होने की वजह से कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, शक या कोई इस प्रकार की महिलाओं का कुछ चीज हो सकती है, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान रखना होगा। मैं बहुत ज़्यादा मैं इस पर रोशनी इसलिए नहीं डालना चाहता हूं क्योंकि आपको बस अलर्ट रहने की सलाह दूंगा। बात करते हैं हमारे प्यारे स्टूडेंट्स और संतान से सुख की वृश्चिक राशि में। यहां देखिए, जब बारह नंबर लिखे हुए हैं, मीन राशि के लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति, फिफ्थ हाउस के लॉर्ड। वो गुरु ट्वेल्थ हाउस में षडाष्टक दोष बना रहे हैं, जिस वजह से इस महीने आप थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं और जिसका कारण होगा आपके सोशल मीडिया पे इन्वॉल्वमेंट, फालतू टाइम वेस्ट करना, चाहे वो आ, सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म हो सकता है, मोबाइल में हो या कंप्यूटर में हो, या फिर दोस्तों के साथ मौज मस्ती में ज़्यादा टाइम व्यतीत करना। उससे क्या होगा कि पढ़ाई से डिस्ट्रैक्शन और नंबर कम आने की वजह से, और जनवरी के बाद आपको पता ही है कि एग्जाम्स का महीना होता है, एग्जाम का टाइम होता है, कमर कस के तैयार हो जाइए। अभी आप ढंग से मेहनत करोगे तो ज़िंदगी भर का आराम हो सकता है, और अभी आराम करने पर कहीं ज़िंदगी भर मेहनत ना करनी पड़ जाए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बृहस्पति शिक्षा के लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में इस महीने संतान से कोई दुखद समाचार या उनको चोट या बीमार कुछ भी ऐसा कर सकता है, या आपकी संतान किसी गलत चक्कर में उलझ सकती है, तो थोड़ा सा आप अलर्ट रहिए, थोड़ा वॉच करिए। मैं ये नहीं कहूंगा कि जासूस बन जाए, क्योंकि राहु की नवमी दृष्टि फिफ्थ हाउस पर होने की वजह से भाग्य स्थान से कुछ आपके बच्चों की फ्रेंडशिप गलत चल रही है, इसको थोड़ा सा आप हैंडल कर लीजिए। बात करते हैं हेल्थ एंड हमारे प्यारे दुश्मनों की। प्यारे इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि दुश्मन होने से हम थोड़े से अलर्ट हो जाते हैं, तो दुश्मन एक प्रकार से कहीं ना कहीं हमें यह सीख देता है कि हम सही मार्ग पर चलें। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सिक्स हाउस के लॉर्ड बनते हैं मंगल। मंगल ट्वेल्थ हाउस में जरूर चले गए हैं और दोनों का ही बृहस्पति और मंगल की दृष्टि सिक्स हाउस पर है, जिसके कारण आपके दुश्मन भी पनपेंगे और दुश्मनी भी पनपेगी और हेल्थ जो है वो ठीक हो सकती है, यानी हेल्थ में बेटरमेंट होना। लेकिन जो लोग पहले से हार्ट, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज के मरीज हैं, स्पेशली ब्लड प्रेशर के शिकार है, उनको तकलीफ हो सकती है। जो लोग सिगरेट पीते हैं, कोई नशा करते हैं, उन लोगों के इस महीने कोई गंभीर तकलीफ हो सकती है और पहले से तकलीफ चल रही तो बढ़ सकती है और ऑपरेशन की नौबत तक आपकी आ सकती है। तो अब सावधानी हटी और दुर्घटना घटने के पूरे चांस है। बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशनल लोगों की। टेंथ हाउस हमारे कर्म के होते हैं, इसके लॉर्ड सूर्य बनते हैं जो धन भाव में विराजमान है। सूर्य की तरह मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, अगर आप चमकना चाहते हैं तो उसकी तरह तपना सीख लीजिए। नवम पंचम जो राजयोग बन रहा है, नवम भाग्य का और पंचम स्थान होता है हमारा एजुकेशन का। ये बड़ा सुंदर राजयोग है, बहुत कम आपको ऐसे मौके मिलेंगे, एक पंचाग्रही योग बन रहा है। ये टाइम है जॉब को चेंज करने का, ये टाइम है जॉब में और तब्दीली लाने का, और ढंग से मेहनत करने पर आपको प्रमोशन मिल सकता है, वाहवाही मिल सकती है। चौदह जनवरी तक बुधादित्य योग भी बन रहा है और मकर संक्रांति के दिन आप अपने वजन के बराबर गेहूं दान कर दीजिएगा, मजा आ जाएगा आपको। इससे आपको लाभ ही लाभ मिल सकता है।
तो ये था वृश्चिक राशि वाले लोगों को शनि की साढ़े साती का लास्ट पार्ट चलने की वजह से कुछ चीजें डिले डिस्टर्ब हो सकता है, लेकिन आप बस चिंता नहीं चिंतन करिएगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत आशीर्वाद और प्यार भरा नमस्कार। जन्म कुंडली का निर्माण हम सब के जिंदगी में खुशियों की एक चाबी है। हम सब जन्म कुंडली बनाते तो जरूर हैं, लेकिन उसे हमें देखना नहीं आता है। इसका एक आसान तरीका हमने खोज निकाला है। हम बनाएंगे आपकी जन्म कुंडली। नौ ग्रह, सत्ताईस नक्षत्र, कुंडली के बारह भाव और बारह राशियों पर आधारित ज्योतिष वह ज्ञान है जो हमें भविष्य के बारे में तो जानकारी देता ही है। कई बार हम लोग ये गलती करते हैं कि बरसात में छाता हमें भीगने के बाद याद आता है। हम आपकी जन्म कुंडली के आधार पर बताते हैं कि आपकी कौन सी दशा अच्छी रहेगी और कौन सी बुरी, और क्या उसका उपाय किया जा सकता है। कई बार आपने देखा होगा कि आपके बच्चे वो सब्जेक्ट लेते हैं जिन सब्जेक्ट को लेने के बाद उसकी पढ़ाई करने के बाद वैसी जॉब नहीं मिलती है। तो क्या कारण है कि हमने कहीं गलत सब्जेक्ट का चयन तो नहीं कर लिया है? हमें नौकरी करनी होती है लेकिन हम बिजनेस करके घाटा खाते हैं। हमें बिजनेस करना होता है लेकिन हम नौकरी कर रहे होते हैं। हम शादी का मुहूर्त जाने बिना शादी कर लेते हैं, कुंडली का मिलान किए बिना शादी कर लेते हैं। ऐसे चंद तमाम प्रश्नों के जवाब हम देंगे आपकी जन्म कुंडली का निर्माण करके। आप वो सब कुछ इस जन्म कुंडली से जान पाएंगे जो आपके लिए जानना जरूरी है। जन्म कुंडली के निर्माण के लिए आप हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं और पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद के द्वारा बनती है जन्म कुंडली, जिससे हमारे जीवन में रिद्धि और सिद्धि आती है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291 519 0000, 2432625, 98290 26625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N. Website W W W dot grahon ka khel dot com dot I N.